हेलो गाइस गाइस आज की हमारी वीडियो में हम Muslim law को कंप्लीट करेंगे। मतलब आज का जो हमारा रिवीजन सेशन होगा वो Muslim law पे होगा, जिसमें हम Muslim law को सारा का सारा कंप्लीट कर देंगे। चाहे Muslim law का जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, फिर चाहे वो बिल का है, गिफ्ट का है, मैरिज का है, डाइवोर्स का है, डावर का है, एक्नॉलेजमेंट का है, एडॉप्शन का है, और भी बहुत सारे टॉपिक हैं, हम सारे के सारे कवर कर देंगे। तो आज गाइस हम अपने आज के रिवीजन सेशन को, जिसका नाम है Muslim law रिवीजन सेशन और Muslim law या फैमिली लॉ टू, इसको शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आप लोगों का अपने YouTube channel law with twins में तहे दिल से स्वागत भी करूंगा। तो आज दोस्तों इसी के साथ आज की वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ जी गाइस, तो मैं अपने आज के रिवीजन सेशन को सबसे पहले बेसिक introduction से शुरू करूंगा। पहले हम समझेंगे थोड़ी सी introduction. तो अगर मैं मुस्लिम्स की बात करूं या Muslim law की बात करूं गाइस, जिसको कि फैमिली लॉ टू भी कहा जाता है, कई यूनिवर्सिटी में फैमिली लॉ टू के नाम से सिलेबस होता है तो इसको फैमिली लॉ टू भी कहा जाता है। तो अगर मैं Muslim law की बात करूं तो इसको जो है लॉ ऑफ अल्लाह भी कहा जाता है, लॉ ऑफ अल्लाह भी कहा जाता है। इसको जो है वो इस्लाम लॉ भी कहा जाता है, लॉ ऑफ इस्लाम या इस्लामिक लॉ या लॉ ऑफ इस्लाम भी कहा जाता है। अगर मैं अरेबिक भाषा में बात करूं तो अरेबिक भाषा में इसको शरिया कहा जाता है, Muslim law को शरिया कहा जाता है अरेबिक भाषा में। It is known as the Sharia, S H A R Y I A, Sharia. क्या बोला जाता है इसको अरेबिक भाषा में? Sharia, S H A R I A, S H A R I A, Sharia. अगर Muslim law की बात की जाए तो Muslim law जो है ये केवल मुस्लिम्स के ऊपर ही अप्लाई होता है, मुस्लिम्स के ऊपर ही अप्लाई होता है, और साथ ही साथ इंडिया में रहने वाले मुस्लिम्स के ऊपर अप्लाई होता है। जो ये Muslim law है ये पर्सनल लॉ है, ये एक पर्सनल लॉ है। किसका पर्सनल लॉ है? पर्सनल लॉ है ये मुस्लिम का, मुस्लिम्स का। अर्थात जो इंडिया में मुस्लिम्स रहते हैं, अगर उनका कोई भी डाइवोर्स का केस होता है या कोई भी आ, अपना मैरिज का आ, केस होता है, कोई भी मैरिज से लेकर जो पर्सनल मैटर्स होते हैं, जो फैमिली मैटर्स होते हैं, डाइवोर्स हो गया, मैरिज हो गया, या फिर आ, अपना डावर का कोई मुद्दा हो गया, तो ये Muslim law से डील करता है। तो Muslim law एक पर्सनल लॉ है किनका, मुस्लिम्स का जो इंडिया में रहते हैं। ये सारी बात आपने introduction में लिख लेनी है। तो आप introduction में आराम से लिख सकते हो कि Muslim law जो है it is also known as the law of Allah और इस्लाम लॉ, और ये है ये पार्ट ऑफ फैमिली लॉ है। This is the part of family law and it is applicable over the Muslims who are living within the territory of India And this is also a branch of the civil law. ये सिविल लॉ की ब्रांच है, आपको पता ही है, सिविल लॉ की ब्रांच है, आपको पता ही है। लॉ सिविल भी हो सकता है, क्रिमिनल भी हो सकता है, और Muslim law is a branch of civil law. और इसे अरेबिक में, अर, अर, अरब में, अरेबिक भाषा में इसको शरिया कहा जाता है। ये सारी बातें आपने लिख लेनी है Muslim law की introduction में। अब क्वेश्चन ये आपको पेपर में आ सकता है, who is Muslim. तो अगर मुस्लिम की बात की जाए तो मुस्लिम जो है वो बंदा दो तरीके से हो सकता है। पहला तो बाई बर्थ, बाई बर्थ और दूसरा बाई कन्वर्जन। तो मुस्लिम कौन होगा? Who is Muslim? The person can be can become Muslim by two ways, one is by birth and other one is by conversion. अगर मैं बाई बर्थ की बात करूं, इसका मतलब होता है कि जब एक बच्चा किसी मुस्लिम परिवार के घर जन्म लेता है, जब किसी बच्चे के माँ बाप दोनों ही मुस्लिम हो तो उसे भी मुस्लिम मान लिया जाता है। अब कोई बच्चा है वो मुस्लिम, उसके पापा मुस्लिम है, उसकी मम्मी मुस्लिम है, उनके घर जन्म ले रहा है तो वो मुस्लिम बाई बर्थ हो जाएगा, उसको मुस्लिम माना जाएगा। और एक बात याद रखना, अगर एक बंदा, एक बच्चा मुस्लिम बाई बर्थ है, मतलब उसने मुस्लिम परिवार के घर जन्म लिया है, फिर चाहे वो मंदिर जाता हो, फिर चाहे वो मंदिर जाता हो, फिर चाहे वो चर्च जाता हो, उसे मुस्लिम मुस्लिम ही माना जाएगा। ऐसा नहीं बोला जा सकता कि वो मुस्लिम नहीं है क्योंकि वो मंदिर में जाता है, ऐसा नहीं है। अगर एक बंदा, एक बच्चा बाई बर्थ मुस्लिम है, उसने मुस्लिम घर में परिवार में जन्म लिया है, फिर चाहे उसकी श्रद्धा मंदिर में हो चाहे चर्च में हो, जो जहां मर्जी जाता हो, उसे फिर भी मुस्लिम ही माना जाएगा, उसे मुस्लिम धर्म नहीं छीना जा सकता, फिर चाहे वो मंदिर क्यों ना जाता हो। तो ये आपने बात याद रखनी है। इसके संदर्भ में एक केस भी है, वो आपने केस लो पक्का लिखना है पेपर में, जिसका नाम है Azima Bibi versus Munshi, Azima Bibi, Azima Bibi versus Munshi Samalanand, Samalanand, S A M A L A N A N D, Samalanand. ये हमारा जो केस है वो 1912 का केस है, उन्नीस सौ बारह पुराना केस है। इस केस में क्या बोला गया, it was observed that a child born out of the Muslim couple would be Muslim even if he by his choice goes to the Hindu temple. The person would be a Muslim till the time he does not renounce the religion and convert to the Muslim religion. मतलब अगर एक बंदा इस केस में यही बोला कि एक बंदा अगर मुस्लिम परिवार के अगर जन्म लेता है तो वो मुस्लिम माना जाएगा, और फिर चाहे वो मंदिर में क्यों ना जाता हो, तब तक उसको मुस्लिम मानने से मना नहीं किया जाएगा जब तक वो वो अपना मुस्लिम धर्म छोड़ ना दे, कन्वर्ट ना कर ले, रिनाउंस ना कर दे। वर्ड को रिनाउंस करना, छोड़ देना, R E N O U N C E.
अब बात आती है कि अगर मान लो कोई मुस्लिम है, उसकी जो माँ है वो आ, कोई मतलब बच्चा है वो ऐसे घर में पैदा होता है जिसकी माँ मुस्लिम है पर फादर जो है वो हिंदू है, तो उस बच्चे का जन्म, उस बच्चे का क्या धर्म माना जाएगा? तो उस बच्चे का धर्म वो माना जाएगा जिस धर्म में वो बड़ा हुआ है। अगर मान लो वो बचपन से ही बड़ा हिंदू धर्म के अनुसार हुआ है तो उसको मुस्लिम माना जाएगा, फिर चाहे माँ उसकी मुस्लिम क्यों ना थी। सॉरी, अगर एक बच्चा का जन्म जो है वो ऐसे परिवार में हुआ जिसमें उसकी माँ जो है वो मुस्लिम है, फादर हिंदू है, पर वो जो बड़ा हुआ वो फादर के धर्म के अनुसार हुआ, हिंदू धर्म के अनुसार हुआ, मतलब वो मंदिर में जाता है, मस्जिद में नहीं जाता, वो भगवान में मूर्ति पूजा में विश्वास करता है, कुरान को नहीं मानता, गीता को मानता है, तो उसको हिंदू मान लिया जाएगा। और अगर वो बच्चा अपने माँ के धर्म के अनुसार बड़ा होता है, अर्थात वो क्या करता है, वो कुरान पढ़ता है, वो मुस्लिम की तरह नमाज पढ़ता है, मुस्लिम की तरह मॉस्क में जाता है, मस्जिद में जाता है, वो मंदिर में नहीं जाता, तो फिर उस बच्चे को मुस्लिम धर्म का रिलीजन का बच्चा माना जाएगा, वो हिंदू का नहीं माना जाएगा। ये बात आपने ध्यान रखनी है। और ये बात किस केस में बोली गई थी, आपने केस का नाम याद रखना है, भैया शेर बहादुर वर्सेस भैया Ganga Baksh Singh, B H A I Y A, Bhaiya Sher, S H E R Sher Bahadur versus Bhaiya Ganga Bakshi Singh. ये उन्नीस सौ चौदह का केस है। इस केस में ये बोला था अगर माँ अलग धर्म की है, फादर अलग धर्म का है, तो बच्चे का धर्म वो होगा जिस धर्म में, में वो बड़ा हुआ है, जिस धर्म को फॉलो करते हुए बड़ा हुआ है, मतलब मंदिर में गया है या मस्जिद में गया है, गीता को मानता है या कुरान को मानता है, नमाज पढ़ता है या नहीं पढ़ता है, वो देखा जाएगा, तो वो ये माना जाएगा। ठीक है, ये हो गया मुस्लिम बाई बर्थ। अब बात आती है मुस्लिम बाई कन्वर्जन। इसका मतलब ये हुआ कि एक व्यक्ति जो है वो मुस्लिम बाई कन्वर्जन भी बन सकता है। अर्थात मान लो कोई हिंदू है, कोई हिंदू धर्म से ताल्लुक रखता है, तो बाद में वो अपने धर्म को बदल लेता है, कन्वर्ट हो जाता है मुस्लिम में, तो उसको ही मुस्लिम माना जाएगा। या कोई क्रिश्चियन है, वो बाद में क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी को छोड़कर वो मुस्लिम बन जाता है, अपने धर्म को बदल लेता है, कन्वर्ट कर लेता है, तो उसे फिर क्या माना जाएगा, उसे बाई कन्वर्जन मुस्लिम माना जाएगा। जैसे एग्जाम्पल दे देता हूँ मैं, मान लो एक व्यक्ति है, वो हिंदू है, वो पूजा पाठ करता है, मंदिर जाता है, पर बाद में वो पूजा पाठ करना छोड़ देता है, वो मस्जिद में जाना शुरू कर देता है, वो नमाज पढ़ना शुरू कर देता है, तो माना जाएगा कि उसने अपना धर्म छोड़ दिया है, वो मुस्लिम बन गया है। अब बात आती है how conversion possible, अर्थात अगर कन्वर्जन की बात की जाए तो ये पॉसिबल कैसे हो सकता है, कैसे आप अपने धर्म को चेंज कर सकते हो। तो धर्म जो चेंज करना है वो कुछ सेरेमनीज को फॉलो करके हो सकता है। कन्वर्जन कैसे हो सकता है, पहली बात तो ये कि बंदा मस्जिद में जाना शुरू कर दे, he start to going to the mosque in Place of temple, temple की जगह वो मस्जिद में जाना शुरू कर दे तो उसका धर्म कन्वर्ट मान लिया जाएगा। साथ में जो मस्जिद में रजिस्टर रखा हुआ है वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवा लेता है, अपना नाम एंटर करवा लेता है, रजिस्ट्रेशन करवा लेता है और वहाँ का मेंबर बन जाता है। तीसरी बात, वो कलमा पढ़ना शुरू कर देता है, कलमा पढ़ना शुरू कर देता है, नमाज पढ़ना शुरू कर देता है, तो उसे क्या मान लिया जाएगा, उसे मुस्लिम मान लिया जाएगा और उसका धर्म कन्वर्ट मान लिया जाएगा। अब आती है बात, ये बेसिक introduction चलिए सारी हमारी। अब बात ये आती है कि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन क्या है इसके रिगार्डिंग, धर्म को कन्वर्ट करने के रिगार्डिंग, कन्वर्जन के रिगार्डिंग क्या है। तो आपको बताना चाहूँगा, हमारा जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसका आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक मेनली जो डील करते हैं वो धार्मिक स्वतंत्रता से डील करते हैं, फ्रीडम ऑफ रिलीजन से डील करते हैं। और इन्हीं में से जो मेन आर्टिकल 25 है वो ये बात करता है, 25 बोलता है कि कोई भी व्यक्ति इंडिया में किसी भी धर्म को मान सकता है, किसी भी धर्म का प्रचार कर सकता है, किसी भी धर्म को फॉलो कर सकता है और उसे रोका नहीं जा सकता। अगर एक मुस्लिम है वो हिंदू बन सकता है, एक हिंदू है वो मुस्लिम बन सकता है, कोई नहीं रोक सकता। तो आर्टिकल 25 के अंदर फ्रीडम दे रखी है, freedom of religion, freedom to adopt any religion, 25 के अंदर फ्रीडम दे रखी है। अब इसी में एक बात और आती है कि मान लो कोई बंदा अपने धर्म को कन्वर्ट करता है, कोई हिंदू है, कोई हिंदू है वो अपने धर्म को कन्वर्ट करता है मुस्लिम में, क्यों करता है? उसकी इंटेंशन बुरी है। मान लो जैसे कि हिंदूज में आपको पता है एक ही शादी अलाउड होती है, लेकिन मुस्लिम में चार शादियां अलाउड होती हैं। तो एक हिंदू है वो एक से ज़्यादा शादियां करना चाहता है, वो ऑलरेडी मैरिड है और एक से ज़्यादा शादियां करना चाहता है मान लो, तो उसको पता है हिंदू रह कर तो मैं करूंगा नहीं, कर नहीं सकता शादियां, अगर करी तो इसके ऊपर चलेगा केस आईपीसी चार सौ चौरानवे का, बाईगैमी का, या चार सौ पचानवे का, दोनों बाईगैमी से डील करते हैं। तो ये दो शादियां नहीं कर सकता, इसको सजा हो सकती है। तो मान लो कि हिंदू है वो मुस्लिम बन गया और उसके बाद दो शादियां करने का प्रयास करता है, तो वो कन्वर्जन कैसा होगा, क्या वो कन्वर्जन वैलिड होगा, क्या उसको वैलिड माना जाएगा? तो सुप्रीम कोर्ट ने बहुत बार बोला हुआ है ऐसा कन्वर्जन इनवैलिड होगा, कन्वर्जन इनवैलिड होगा, उसकी कोई वैलिडिटी नहीं होगी। केस तो आपने याद रखना है, पहला केस आपने याद करना है इसमें Sarla Mudgal, Sarla Mudgal versus Union of India, बड़ा लैंडमार्क केस है ये, ये 1995 का केस है, बहुत लैंडमार्क। इस केस में भी ऐसा ही हुआ था कि बहुत सारे हिंदू जो थे वो दूसरी शादी करने के चक्कर में अपना धर्म कन्वर्ट कर रहे थे और मुस्लिम बन रहे थे। तो इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि ये राइट नहीं है, हिंदू नहीं ऐसा कर सकते। अगर कोई हिंदू अपना धर्म कन्वर्ट करके मुस्लिम बनता है दूसरी शादी करने के लिए या तीसरी शादी करने के लिए, तो उसका कन्वर्जन इनवैलिड माना जाएगा और उस हिंदू को आईपीसी के चार सेक्शन चार सौ चौरानवे के अंडर 494 या 495 एज the case में भी उनके अंडर पनिश किया जाएगा। दोनों में डिफरेंस होता है, आपको पढ़ लेना, आपको लग जाएगा पता, यहाँ मैं नहीं बताऊंगा। तो पर दोनों बाईगैमी से डील करते हैं तो उनको पनिश किया जाएगा, ये बात इस केस में बोली थी। फिर बाद में एक और नया केस हुआ सरला मुदगल के पास, जिस केस का नाम था Lily Thomas versus Union of India.
आपने सुने होंगे ये केस लिली थॉमस, अगर आपने आईपीसी पढ़ी है तो ये केस का नाम ज़रूर सुना होगा, Lily Thomas versus Union of India. इसमें भी यही हुआ था। ये 90, ये 2000 का केस है, ये भी डील ऐसे ही करता है। तो ये दोनों केस जो है इसी से डील करते हैं। मैं इन केस को डिटेल में नहीं बता सकता, ये रिवीजन सेशन है। तो अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप हमारे रेगुलर लेक्चर परचेज कर सकते हैं, रेगुलर लेक्चर ले सकते हैं। और अगर आप हमारे साथ इंस्टाग्राम में जुड़ना चाहते हैं तो Law With Twins, मतलब Law With Twins सर्च करें इंस्टाग्राम में और हमें फॉलो कर लें। अगर आप हमारे साथ टेलीग्राम में जुड़ना चाहते हैं, सेम टेलीग्राम चैनल का नाम भी है। और हमारा अपना ब्लॉगिंग चैनल भी है, अलग से ब्लॉगिंग चैनल हमारा जिसका नाम है ब्लॉग With Twins, आप इसको भी ज्वाइन कर लें। यहाँ पे हम डेली ब्लॉग्स डालते रहते हैं लाइफ के, इसको सपोर्ट जरूर करें इस चैनल को। और अगर आप हमें मैसेज करना चाहते हैं, व्हाट्सएप में जुड़ना चाहते हैं, तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, मैसेज कर सकते हैं nine eight one six four nine double two seven six. तो इसी के साथ हमारा ये बेसिक introduction खत्म होती है। अब हम शुरू करते हैं mainly source of the Muslim law. तो गाइज अगर हम सोर्सेज ऑफ Muslim law की बात करें तो गाइज बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में आपको आ सकता है। सोर्सेज मतलब जो Muslim law है वो कैसे बना, कहाँ से आया, किसने इसको बनाया। जैसे हिंदू लॉ में हमने सोर्सेज के बारे में जाना था, वैसे ही Muslim law के सोर्सेज हैं। तो हिंदू लॉ में हमने पढ़ा था कि सोर्सेज प्राइमरी और सेकेंडरी हो सकते हैं, वैसे ही Muslim law के सोर्स भी प्राइमरी है और सेकेंडरी हैं। प्राइमरी सोर्स को ट्रेडिशनल सोर्स भी कहा जाता है। ट्रेडिशनल मतलब बहुत पुराने सोर्स हैं, बिल्कुल ट्रेडिशन है और ओल्ड सोर्स हैं। और सेकेंडरी सोर्स को मॉडर्न सोर्स भी कहा जा सक-, कहा जा, जा सकता है। एग्जाम में क्या पता आपको ऐसे ही पूछ ले कि discuss the traditional source of the Muslim law या discuss the modern source of the Muslim law. तो प्राइमरी सोर्स को ट्रेडिशनल सोर्स भी कहा जाता है। तो अगर मैं प्राइमरी सोर्स की बात करूं गाइस, तो प्राइमरी सोर्स में सबसे पहले आता है कुरान। ये पहला सोर्स है, प्राइमरी सोर्स, जो सबसे पहला जो सोर्स है Muslim law का वो कुरान है। अर्थात सबसे पहले कुरान को देखा जाता है। कोई भी अगर मुस्लिम का पर्सनल कोई, अ, विवाद है, पर्सनल मैटर है कोई भी, उसको सोल्व आउट करने के लिए कुरान को देखा जाता है। कुरान के बाद दूसरा जो प्राइमरी सोर्स आता है वो आता है सुन्नत, तीसरा इज्मा आता है, उसके बाद कियास आता है। और सेकेंडरी सोर्स ये वाले हैं जो हम डिस्कस करेंगे। तो पहले शुरू करेंगे हम कुरान के साथ कि कुरान क्या है गाइस। तो गाइस अगर मैं कुरान की बात करूं, this is known as the original source of the Muslim law. ये ओरिजिनल सोर्स है, प्राइमरी सोर्स है। अगर मैं कुरान की बात करूं, हर किसी ने नाम सुना होगा कुरान का। ये एक होली बुक है मुस्लिम्स की। मुस्लिम्स इस बुक को पढ़ते हैं। Quran is the name of the holy book of the Muslim. ये मुस्लिम्स की होली बुक है, मुस्लिम इसको पढ़ते हैं। जैसे हमारे हिंदूज में, अ, रामायण है, गीता है, वैसे ही मुस्लिम्स में कुरान होली बुक है। अगर मैं कुरान की बात करूं तो इसमें भगवान की बातें लिखी गई हैं। मतलब बोलने का ये है मेरा कि ये माना जाता है कि कुरान को किसी इंसान ने नहीं लिखा, कुरान को खुद भगवान ने लिखा है। ये मानते हैं मुस्लिम कि कुरान Everything which is written in the Quran is only the word of God, वो भगवान के द्वारा लिखे गए हैं। तो हुआ क्या था, कुरान की बात मैं बनूं बोलूं तो कुरान में क्या है, क्या माना जाता है कि जो प्रॉफिट मोहम्मद थे, जो मुस्लिम्स के प्रॉफिट रहे, लास्ट प्रॉफिट रहे प्रॉफिट मोहम्मद जी, तो उन उनको क्या हुआ था, उनको मतलब पहली बार उनको एक Gabriel, G A B R I L, Gabriel नाम की एंजल ने आके उनको ज्ञान दिया था। गैब्रियल नाम की एंजल थी गैब्रियल, ये गैब्रियल मैंने वर्ड भी लिखा हुआ है, ये आ, ये गैब्रियल वर्ड लिखा है मैंने, गैब्रियल, गैब्रियल एक एंजल थी, उन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद को बताया कि भगवान क्या चाहते हैं, भगवान की बातें क्या हैं, गॉड के वर्ड्स क्या हैं। तो फिर प्रॉफिट मोहम्मद जी ने कुरान को लिखा या लिखवाया कुरान को, मतलब बोलने का कि गैब्रियल मोहम्मद, जो गैब्रियल थी एंजल, उसने प्रॉफिट मोहम्मद को बताया कि भगवान की क्या इशारे हैं, भगवान का क्या रास्ता है, भगवान क्या चाहते हैं। और फिर प्रॉफिट प्रॉफिट मोहम्मद जी ने वो सारी बातें लिखी या लिखवाई और वहीं से कुरान निकला है। मतलब कुरान जो है वो डायरेक्टली वर्ड्स ऑफ गॉड है, लिखा हुआ है Quran contains direct revelation from God through prophet. मतलब कुरान में जो भी बातें लिखी गई हैं वो डायरेक्ट भगवान से बोली हुई बातें ही लिखी गई हैं। अगर कुरान की बात की जाए, it is communicated, it is the communication made by angel Gabriel to prophet Muhammad. मतलब जो एंजल गैब्रियल थी उन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद को बोला था और प्रॉफिट मोहम्मद जी ने एंजल गैब्रियल के बोलने पे लिखा था जो भी भगवान का भगवान का मानना है। इसको लैंग्वेज को आप सिंपल में ऐसा भी लिख सकते हो कि every word of Quran is the word of God which communicated to the prophet Muhammad, which communicated to the prophet Muhammad through angel Gabriel for the benefit of mankind. मतलब जो भी कुरान के वर्ड हैं वो भगवान के शब्द हैं और इन शब्द को किसने बोला, इन शब्द को जो कम्युनिकेट किया वो प्रॉफिट मोहम्मद को कम्युनिकेट किया था गैब्रियल एंजल ने जनता की भलाई के लिए। मतलब जो भी कुरान में लिखा है वो भगवान के शब्द हैं और ये शब्द एंजल गैब्रियल ने प्रॉफिट मोहम्मद को कम्युनिकेट किए थे कि भगवान ये चाहते हैं लोगों की भलाई के लिए। तो फिर प्रॉफिट मोहम्मद ने ये कुरान ऐसे आया, ऐसे लिखा गया। अगर कुरान की बात की जाए तो कुरान को कभी भी चेंज नहीं किया जा सकता, it can not be change even by the Supreme Court also. अगर कुरान में एक्सप्रेसली कुछ लिखा गया है तो उसको सुप्रीम कोर्ट भी चेंज नहीं कर सकता, कोई भी चेंज नहीं कर सकता। इसके रिगार्डिंग ये केस लॉ है जो आप लिखोगे, अगा मोहम्मद जफर वर्सेस।